नमस्कार, कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे। काफ़ी लोगों की डिमांड आई थी कि हमें वाटर कोर्स के डिज़ाइन के बारे में बताएं, तो आज हम वाटर कोर्स के डिज़ाइन की बात करेंगे। सबसे पहले हमें डिस्चार्ज दिया हुआ है। डिस्चार्ज, इस डिस्चार्ज के लिए हमने जो वाटर कोर्स का डिज़ाइन करना है, तो इस डिस्चार्ज में हमने 0.96 क्यूसिक दिया हुआ है। अगर हमें डिस्चार्ज सिंपल दिया हुआ है तो हम उसके अकॉर्डिंग डिज़ाइन करेंगे। अगर हमें 10% या 50% एक्स्ट्रा के हिसाब से दिया हुआ है तो हम इसमें 10% या 50% एक्स्ट्रा जोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पे हम सिंपल करेंगे, इसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं लेंगे। तो इसमें ये डिस्चार्ज लेंगे हम 0.96 क्यूसिक। उसके बाद जो बेड, अब हमने बेड मान लेना है, लेट करना है इसको। तो मान लीजिए बेड हमने 1.90 लिया है और इसकी एफ एस डी है 0.875, ये कि गिवन है। फ्री बोर्ड होता है वाटर कोर्स का 0.25, ज़्यादातर इतना ही होता है। अगर आपको कहीं दिया हुआ है तो वो ले लेना है, नहीं तो 0.25 ले लेना है। और इसका वाटर कोर्स का जो स्लोप दिया हुआ है बेड का, वो दिया हुआ है 0.20 पर थाउजेंड के हिसाब से। तो सबसे पहले हमने इसका क्या करना है, सबसे पहले हमने इसका वेटेड एरिया निकालना है। तो वेटेड एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है हमारा एल इंटू बी। एल हमारी है 1.90 और बी जो हमारी एफ एस डी है उसको हम बी मान लेंगे। ये हमारी एफ एस डी है तो इसको हम बी मान लिया 0.875। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो वेटेड एरिया है वो आ जाएगा 1.6625 स्क्वायर। उसके बाद हमने निकालना है वेटेड पैरामीटर। वेटेड पैरामीटर का मतलब है यहाँ से लेके यहाँ तक सारी लेंथ। इसका मतलब इसको प्लस करेंगे, फिर इसको प्लस करेंगे और इसको प्लस करेंगे, तीनों को प्लस कर लेंगे। जैसे ये देखिए, इधर से इसको प्लस कर लिया, फिर इधर से इसको प्लस कर लिया, फिर इधर से इसको, तीनों साइडों के प्लस करने से हमारा वेटेड पैरामीटर बन जाता है। तो हमारा जो वेटेड पैरामीटर बना है वो बना है 3.65। उसके बाद हम निकालेंगे हाइड्रोलिक रेडियस। हाइड्रोलिक रेडियस को हम आर से बताते हैं, तो इसका जो फॉर्मूला है वो है एरिया बाई में वेटेड पैरामीटर। एरिया मतलब वेटेड एरिया। तो आर निकालने का जो फॉर्मूला है ये देखें, एरिया हमारे पास ये दिया हुआ है और वेटेड पैरामीटर हमारे पास ये दिया हुआ है। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आर की वैल्यू आ गई, आर की वैल्यू आ गई। लेकिन हमारे इसका आर का टू बाई थ्री निकालना है। क्यों निकालना है? क्योंकि जो हमारे पास वेलोसिटी का फॉर्मूला है उसमें seven four point thirty into R की two by three and S की वन बाई टू दिया हुआ है। इसका मतलब हाइड्रोलिक रेडियस का टू बाई थ्री और स्लोप का वन बाई टू। तो हमने इसलिए आर का टू बाई थ्री निकालना है। तो आर की वैल्यू हमारी ये आ गई, तो इसका टू बाई थ्री कर देंगे तो हमारे पास आर की टू बाई थ्री की ये वाली वैल्यू आ गई।
ऐसे ही हमने एस की वन बाई टू निकालनी है तो एस है जो हमारे पास स्लोप है। स्लोप है हमारा ज़ीरो पॉइंट बीस पर थाउज़ेंड, इसका मतलब पॉइंट बीस बाई में थाउज़ेंड और इसका वन बाई टू, ठीक है, ये निकाल लिया। अब इसके बाद हमने वेलोसिटी के फॉर्मूले में इसको पुट करना है, ठीक है। तो अब हमारा ये वेलोसिटी का फॉर्मूला है, ये फिक्स है पॉइंट, इसकी वैल्यू फिक्स है और आर की वैल्यू हमने ये वाली लगा दी और एस की वैल्यू हमने ये वाली लगा दी। अब जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास वेलोसिटी इतनी आ जाएगी, ठीक है। अब हमारे पास वेलोसिटी भी आ गई है, एरिया भी आ गया है, अब हम इससे डिस्चार्ज निकाल सकते हैं। डिस्चार्ज का फॉर्मूला होता है एरिया इंटू वेलोसिटी। तो हमारे पास एरिया की वैल्यू भी पुट कर दी हमने, वेलोसिटी की कर दी, तो हमारे पास ये वाला डिस्चार्ज आ गया। और हमने देखना है कि हमें इस डिस्चार्ज के लिए डिज़ाइन करना था, लेकिन हमारा डिस्चार्ज इतना आ गया। इसका मतलब ये सही है, क्योंकि डिस्चार्ज इससे हल्का सा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। कम नहीं करना मतलब डिस्चार्ज थोड़ा सा ज़्यादा ही होना चाहिए। इसके हिसाब से हमारा जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल ओके है। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। Thank you.